आइडिया वीडियो आंगनबाड़ी के बच्चों की वालदा के लिए। अस्सलामुअलैकुम। आज की मीटिंग में आप सबका खैर मकदम है। उम्मीद है आपको पिछले हफ्ते का आइडिया वीडियो पसंद आया होगा। चलिए आज के काम की शुरुआत करते हैं। पिछले हफ्ते की हाथ के पंजे की तस्वीर बनाने की सरगर्मी, उम्र के मुताबिक दी गई वर्कशीट और बारिश में मददगार घरेलू तजावीज के वीडियो के बारे में आपके तजुर्बात हमें जरूर बताएं। अब साथ में लाई हुई वर्कशीट हाथ में पकड़कर फोटो लेते हैं। फोटो pratham के नुमाइंदों को भेजते हैं। तब तक हम ये वीडियो यहाँ रोक देते हैं। चलिए अब आगे की सरगर्मी करते हैं, जिसका नाम है करके देखते हैं। तमाम वालदा एक लकीर पर खड़ी रहें। हर वालदा के सामने कुछ फासले पर बाल्टी रखें। तमाम वालदा की आंखों पर पट्टी बांधें। अब हर वालदा के हाथ में लकड़ी दें। लीडर वालदा के एक दो तीन कहते ही तमाम वालदा अपने सामने रखी बाल्टी को ढूंढे और उसे लकड़ी से मारे। जो वालदा बाल्टी को लकड़ी से पहले मारेगी वो फातेह होगी। तब तक हम ये वीडियो यहाँ रोक देते हैं। चलिए अब आगे की सरगर्मी करते हैं, जिसका नाम है कुछ नया सीखते हैं। बच्चों में कीड़े का इन्फेक्शन काफी आम है और ये आसानी से फैलता है। ताहम ये बताना मुश्किल है कि ये इन्फेक्शन कितने आम हैं, क्योंकि इनमें अक्सर कोई अलामत नजर नहीं आती है। आइए इसके बारे में इस वीडियो से मालूमात हासिल करते हैं।
बच्चों के पेट में कीड़े होना।
बच्चों में कीड़े का इन्फेक्शन काफी आम है और ये आसानी से फैलता है। ताहम ये बताना मुश्किल है कि ये इन्फेक्शन कितने आम हैं, क्योंकि इनमें अक्सर कोई अलामत नजर नहीं आती है। हर पांच में से एक शख्स को कम से कम एक किस्म के कीड़े का इन्फेक्शन जरूर होता है और ये छोटे बच्चों में तो ज्यादा आम समझा जाता है। ज्यादातर कीड़े के इन्फेक्शन में कोई अलामत जाहिर नहीं होती या ये अलामत इतनी हल्की होती है कि इन पर ध्यान नहीं जाता। ये इस बात पर मुनहसिर है कि आपके बच्चे को कीड़े का कौन सा इन्फेक्शन है और ये कितना शदीद है। कुछ आम अलामत ये हैं जो आपके बच्चे को हो सकती हैं, जैसे भूख ना लगना, मतली, उल्टी आना और कमजोरी महसूस होने लगती है। जब कीड़ों का लार्वा फेफड़ों तक पहुंच जाता है तो दमा भी हो सकता है।
तकरीबन तमाम इन्फेक्शन का इलाज मुंह से लेने वाली दवाइयों से किया जा सकता है। आपके बच्चे को किस किस्म का इन्फेक्शन हुआ है, ये जानने के बाद ही डॉक्टर दवाएं या कीड़े खत्म करने का इलाज डीवॉर्मिंग शुरू कर सकते हैं। हमेशा इस बात का ख्याल रखें कि बच्चा साफ और खुश्क जगह पर खेले। अपने बच्चे को पानी वाली जगहों जैसे कीचड़, गड्ढों, झीलों या डैम के करीब खेलने ना दें। टॉयलेट इस्तेमाल करने के बाद हाथ अच्छी तरह धोएं। अगर आपका बच्चा बड़ा है तो उसे हर बार टॉयलेट इस्तेमाल करने के बाद हाथ धोना सिखाएं। बच्चे के नाखून छोटे और साफ रखें। कीड़ों के अंडे लंबे नाखूनों में फंसकर पूरे घर में फैल सकते हैं। फलों और सब्जियों को साफ पानी में अच्छी तरह धो लें। सब्ज पत्तों वाली सब्जियों को धोते वक्त खास ख्याल रखें, क्योंकि इसमें मिट्टी और धूल लगी रह सकती है। हमेशा साफ पानी पिएं। आप पानी को उबाल सकते हैं या फिल्टर कर सकते हैं। इस वीडियो का फायदा आपको कैसे हो सकता है, इसके बारे में तमाम वालदा बारी बारी ग्रुप में बताएं। चलिए अब आगे की सरगर्मी करते हैं, जिसका नाम है घर जाकर बच्चों से करवाएं। बच्चा आईने के सामने बैठे अपना नाम और अपनी पसंद के बारे में बताए, फिर मुख्तलिफ चेहरे बनाए, जैसे खुश, उदास, गुस्सा। देखते हैं कि हम कितने चेहरे बना सकते हैं। दी गई वर्कशीट में बच्चों की उम्र के ग्रुप के मुताबिक सरगर्मियां बताई गई हैं, उन्हें समझें और बच्चों से करवाएं। क्या बच्चे को इस सरगर्मी और वर्कशीट को करने में खुशी मिली? इस तजुर्बे को हमें जरूर बताएं। आज की सरगर्मियां यहाँ पर खत्म होती है। ऐसे ही नई मालूमात और सरगर्मियों के साथ अगले हफ्ते फिर मिलते हैं। तब तक के लिए अपना और बच्चों का ख्याल रखें। शुक्रिया।